Welcome back students. This is my seventh video of science for class 4, chapter 1, food and digestion. बच्चों, मैंने बताया था आपको कि स्मॉल इंटेस्टाइन में फूड का डाइजेशन किस प्रकार से होता है। अब उससे आगे देखिए, यहाँ देखिए, यह पेनक्रियाज है। Pancreas produces juices that help to digest carbohydrates, fats and proteins in a small intestine. Pancreas आपको जो है जूस को जो है प्रोड्यूस करता है, जो कार्बोहाइड्रेट्स, फैट्स, प्रोटीन्स को जो है डाइजेस्ट करने में क्या करता है तो हेल्प करता है। कहाँ? तो स्मॉल इंटेस्टाइन में। ठीक, यहाँ पर जो फूड जो है डाइजेस्ट हो जाता है वो क्या होता है तो एब्जॉर्ब हो जाता है और फिर वो ब्लड में क्या होता है तो मिल जाता है। ठीक, और ब्लड के थ्रू से हमारे बॉडी में जितने सारे सेल हैं सारे सेल में ये डाइजेस्टेड फूड जो है वो पहुंच जाते हैं। अब जो फूड डाइजेस्ट नहीं हुआ वो कहाँ जाता है? लार्ज इंटेस्टाइन में। ये देखिए है लार्ज इंटेस्टाइन। यहाँ पर क्या होता है कि जो वाटर रहता है वो क्या होता है, एब्जॉर्ब हो जाता है, और जो बच गया वो क्या होता है आपको फिर एनस से होकर के अनडाइजेस्टेड जो सेमी सॉलिड वेस्ट है उसको जो है बॉडी से बाहर जो है निकाल दिया जाता है। ठीक है, अब जानिए जंक फूड के बारे में। तो some food items like French fries, chips, cake and pizza are tasty but unhealthy for us. They are called junk foods. They contain a lot of fat and sugar, so we should avoid junk foods. बच्चों, कुछ फूड ऐसे हैं जो हमें खाने में तो टेस्टी लगते हैं लेकिन हमारे लिए क्या है, अनहेल्दी है। मतलब यदि उसको हम खाते हैं तो वह हमारे बॉडी को नुकसान पहुंचाता है। हाँ, ऐसे जो फूड है उसे हम कहते हैं जंक फूड्स, जैसे कि फ्रेंच फ्राइज है, चिप्स है, केक है, पिज्जा है, है ना। इस सबको जो है हमें नहीं खाना चाहिए क्योंकि इसमें आपको जो है लॉट ऑफ फैट है, शुगर है, और साथ में इसमें जो है कुछ केमिकल्स भी जो है मिलाए जाते हैं जो हमारे लिए जो है एक तरह से, हम्म, हार्मफुल होता है। इसलिए हमें जो है जंक फूड को जो है अवॉइड करना चाहिए, उसका यूज जो है नहीं करना चाहिए। ठीक, अब बच्चों हम जानेंगे good eating habits for proper digestion. Proper digestion के लिए जो है गुड ईटिंग हैबिट्स क्या-क्या हैं इसको समझिए।
Always take your meals in a pleasant environment. Eat a balanced diet. Eat regular, eat at regular intervals. Eat fresh and clean food. Chew the food well before swallowing. Drink 8 to 10 glasses of water every day. Eat a lot of green vegetables and fruits. Avoid overeating. बच्चों, हमें बैलेंस डाइट ही लेना चाहिए, है ना, और भोजन जो करना चाहिए वो रेगुलर इंटरवल्स पर। हमें फ्रेश और क्लीन फूड लेना चाहिए, ठीक है। और फूड को जो है चबा चबा करके जो है क्या करना चाहिए, चबा चबा कर खाना चाहिए, ठीक। और 8 से लेकर के 10 ग्लास जो है आपको जो है भर दिन में पानी पीना चाहिए, ठीक। 8 से 10 ग्लासेस तक आपको जो है वाटर जो है पीना है। और जहाँ तक हो सके आपको जो है ग्रीन वेजिटेबल्स का यूज करना है, फ्रूट्स का यूज करना है, ठीक है। और आपको आवश्यकता से अधिक नहीं खाना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। जितना भूख हो है ना उतना ही खाइएगा। जरूरत से यदि आप ज़्यादा खाते हैं तो क्या होगा कि वो डाइजेस्ट नहीं करेगा, ठीक है, और बॉडी में आपको जो है कुछ प्रॉब्लम क्या करेगा तो क्रिएट कर देगा, ठीक है। तो भोजन कीजिए, लेकिन वो अधिक नहीं कीजिए, जितना आप, आप भोजन कर सकते हैं उतना ही कीजिए, ठीक है। तो बच्चों, आप लोग इन बातों को ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट वीडियो में आपको हम बताएंगे कुकिंग फूड के बारे में। Thank you.